अगर ट्रेन में बिना टिकेट पकड़ ले टीटी तो घबराएं नहीं बस करें ये काम भारती रेलवे ने रेल यात्रियूम के लिए एक अच्छी खबर लाई है हमारे देश में अकसर कई बार लोग जल्दबाजी में यात्रा के लिए ट्रेन पकड़ते हैं इस जल्दबाजी में कई बार ट्रेन के टिकेट लेने का समय नहीं होता या फिर टिकेट वेटिंग में होती है तो ट्रेन छूट जाने के डर से लोग ट्रेन तो पगड़ लेते हैं पर बिना टिकेट पकड़े जाने पर टीसी से पैसे के लिंदिन करके अपनी यात्रा करते हैं लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अब यदि कोई भी विक्ति ट्रेन की टिकेट नहीं ले पाया तो उसे जुर्माना नहीं भरना होगा अब रेलवे ने अपने यात्रियों को एक नया तफ़ा दिया है जिए आपको बता दे बिना टिकेट के सफर करने वाले यात्री अब बिना किसी परिशानी और जुर्माने के ट्रेन में ही टिकेट ले पाएंगे ये टिकेट सफर के दौरान टीसी से लिया जा सकता है रेलवे ने ये सुविधा अप्रैल में शुरू कर दी है बिना टिकेट के सफर करने वाले यात्री अब बिना किसी परिशानी और जुर्माने के टिकेट ले सकते हैं हाला कि ये अक्येवल सुपरफास ट्रेनों में वापलब्ध है लेकिन जल दी ये सुविधा बागी ट्रेनों में भी हो जाएगी यदि किसी यात्री के पास टिकेट नहीं है और वो ट्रेन में यात्रा कर रहा है तो उसे टीसी से संपर्क करना होगा टीसी को बिना टिकेट यात्रा करने का कारण बता कर वो टीसी से टिकेट ले सकता है टीसी सम्बंदित यात्री से तैकर आये कि साथ ही 10 रुपय अतरिक्त शुलक लेगा और हैंड हेल्ड मसीन से टिकेट निकाल कर देदेगा ये मशीन पैसेंजर रिजर्वेशन सिस्टम के सर्वर से कनेक्ट होगी जैसे ही यात्री टिकेट मांगेगा मशीन में नाम और जगह डालते ही टिकेट निकल आएगी रेल मंतरी का कहना है कि इसके परिणाव अच्छे निकले तो जल्द ही लंबी दूरी की ट्रेनों में भी इस विवस्ता को कर दिया जाएगा और यात्रियों को बिना टिकेट के डरने की जरूरत नहीं है जुर्माना नहीं देना होगा केवल बहतरिन सुविधा को पाकर अपने लिए टिकेट निकल वा लेना होगा इस मशीन के मदद से ट्रेन में खाली बर्धों की जानकारी भी आसानी से मिल जाएगी तो कैसी लगी रेलवे की ये सुविधा आपको कमेंट करके जरूर बताए